आज हम आपको बताएंगे मकराशी के लोगों के लिए कैसा रहने वाला है साल 2021 इसमें हम जानेंगे मकराशी के लोगों का स्वभाव, शिक्षा, करियर, लव लाइफ, आर्थिक सिती और उनका स्वास्ते कैसा रहेगा आने वाले साल 2021 में सबसे पहले बात करते हैं मकराशी के लोगों के लखी चीजें यानि की लखी नमबर 689, लखी दिन, मंगलवार, शुक्रवार और शनिवार, लखी कलर सफेद, लाल, और नीला, लखी स्टोन, ब्लैक और गूमेद अब बात करते हैं मकराशी के लोगों के सौभाव के बारे में मकराशी का स्वामी ग्रह शनी है ये लोग सौभाव से काफी जादा शांत, मेहनती और भावुक होते हैं ये अपनी लाइफ को खुशी के साथ जीते हैं साथ ही ये लोग दिल के बहुती प्यारे विक्तियों में से एक हैं ये कोई भी निर्णे बहुत जल्दी नहीं लेते हैं अपनी लाइफ से जुड़ा परतेक निर्णे बहुती सोस समझ कर लेते हैं ये लोग खुद भी हमेशा खुश रहती हैं और चाहते हैं कि सभी इनकी तरह खुशी के साथ जिन्दगी को जीएं ये अपनी वज़ा से किसी का दिल नहीं दुखाते ये लोग जल्दी किसी के सामने पूरी तरह से नहीं खुलते हैं साथ ही इने अपनी पर्सनल लाइफ की बातें दूसरों के साथ शेयर करना पसंद नहीं होता लव लाइफ की बात करें तो ये लोग प्यार के मामले को बहुत ही गंबीरता से लेते हैं और अपनी सूज भूच से सबको खुश रखने का प्रयास करते हैं प्यार में इनका लुक से जादा दिल की खूपसूरती पर अधिक फोकस होता है। एक बार प्यार हो जाने के बाद ये अपने पार्टनर की प्रती बहुत ही लोयल रहते हैं और उन्हें अपने पलकों पर बिठा कर रखते हैं। अब बात करते हैं साल 2021 में मकर राशी के लोगों की शिक्षा के बारे में। उन्हें सफलता के लिए अधिक मेहनत की जरूरत हैं। चात्रों को सलाहत दी जाती है कि चात्र केवल और केवल अपनी शिक्षा पर ध्यान दें। जिससे वे शैश्रिक शेत्र में अच्छी काम्याबी हासिल कर सकें। कुल मिलाकर शात्रों के लिए यह वर्ष उन्ती दायक रहेगा। बात करेंगे साल 2021 में मकर राशी के लोगों के नौकरी विवसाई के बारे में। करियर राशी फल 2021 के अनुसाल नौकरी और विवसाई के मामले में यह वर्ष आपके लिए शांदार रहेगा। आपको अपने करियर में मेहनत का सही फल मिलेगा। इस समय अपने करियर में बहुत सी उचाईयां हासिल करेंगे जॉब कर रही लोगों को आगे बढ़ने में एक नई दिशा प्राप्त होगी यदि कोई पूर्व का कारे अटका हुआ था तो उससे जुड़े फलों की भी प्राप्ति आपको इसी वर्ष होगी नए कामों की पलता मिलने के योग हैं जिनके लिए आपको काफी लंबा इंतजार करना पड़ा फल मिलाकर यह वर्ष आपके लिए करियर में लगातार आगे बढ़ने वाला रहेगा अब बात करते हैं साल 2021 मकर राशी के लोगों के लिए प्रेम और विवाहिक जीवन के बारे में प्रेम राशीफल 2021 के अनुसार प्रेम और विवाहिक मामनों में यह वर्ष आपके लिए शांदार रहेगा लब पार्टनर के साथ आपकी प्रेम पर संगों में मिठास बढ़ेगी आप दोनों को अपने रिष्टों में निकटता का एहसास होगा मुलकातों के कई अफसर मिलेंगे जिसमें संग बिताए गए पल आपके लिए काफी यादगार रहेंगे विवाहिक जात्कों के दामपत्य जीवन में प्रेम की वृद्धी होगी आपके और आपके जीवन साती की एक दूसरे के प्रति समझदारी पहले से अधिक बढ़ेगी इस वर्ष आपको अपने पार् असास देलाएं राशीफल मिलाकर प्रेम और विवाहिक जीवन में इस वर्ष आपके जीवन में कई खुश्यों के पल आएंगे बात करें मकराशी के लोगों के लिए साल 2021 में पारिवारिक जीवन के बारे में राशीफल 2021 के अनुसार पारिवारिक मामलों में यह वर्ष आ आपके लिए बढ़िया रहेगा पारिवारिक सदस्यों के बीच प्रेम की भावना बढ़ेगी और उस प्रेम में आप भी खुश रहेंगे पारिवारिक जीवन में आपको अपने परिवार वालों का साथ मिलेगा हलाकि शुरुवात में परिवार को लेकर कुछ परिशानी आ सकती हैं ऐसे समय में धहरे रखें और परिशानियों को मिलकर सुलजाएं इस वर्ष आपकी हर संबभ मदद के लिए आपकी परिवार के बड़े लोग आपके साथ खड़े नजर आएंगे इस वर्ष आपसे कोई नए रिष्टे जुड़ सकते हैं जिनसे आपका उत्साहा सकते हैं कुल मिलाकर इस पूरे वर्ष घर परिवार में खुशाली रहने के संभावना हैं बात करें साल 2021 में मकर राशी के लोगों की आर्थिक स्थिती के बारे में राशीफल 2021 के अनुसार आर्थिक मामलों में यह वर्ष आपके लिए एवरिज रहेगा विशेशकर साल के पिश्रुवाती महीनों में आपके खर्चे बढ़ सकते हैं इसलिए ऐसे में आपको इस पूरे वर्ष ही अपने धन का सही इस्तिमाल करते हुए अपने धन को संचे करने की और अधिक प्रयास करना होगा जिससे आपको किसी भी तरह की आर्थिक तंगी का सामना ना करना गां बात करें साल 2021 मकर राशी के लोगों के स्वास्ते के बारे में राशीफल दो हज़ार एकिस के अनुसार स्वास्ते जीवन के लिए ये वर्ष आपके लिए काफी अच्छा रहेगा इस वर्ष आपको अपनी किसी पुरानी बीमारी से भी रहत मिलने की योग हैं हलाके इस वर्ष आप भी अपने स्वास्ते पर ध्यान दें और अपनी सेहत के प्रती जागरुक रहें। इस समय आपके लिए योग वयाम और ध्यान करना सबसे बहतर रहेगा। इसलिए जब जब समय मिलें इसे अन्यमित रूप से करते रहें। जिससे आप पूरे वर्ष फ पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए अपने दोस्तों रिष्टेदारों के साथ शेयर कीजिए और सबस्क्राइब कीजिए साथ इसाथ बैल आइकन को प्रेस करें ताकि निया नौटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंसके धनेवा दोस्तों।